अमेरिका एने से जैक सुलिवन का इस बीच बड़ा बयान आया है जैक सुलिवन क्या कह रहा है प्रेज़ड़न बाइडन प्रधान मंत्री मोदी से मिलने के लिए उत्सुख है G20 मीटिंग में PM मोदी से मिलना चाहते हैं बाइडन 15 और 16 नवंबर को बाली में है G20 सम्मेलन यहाँ पर ये सम्मेलन और उसके बाद 17 से सम्मेलन वो एपेक का एशिया पैसिफिक एकॉनमिक कोपरेशन उसके पहले आसियान इदर जो बाइडन का ये कहना कि मैं बहुत उत्सुखता से प्रतीक्षा कर रहा हूँ प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी से मुलाकात की रिशे सुनक और मैक्रों से भी मिलने वाले हैं PM मोदी G20 समिट में दोनों से मोदी की दिपक्षिये मुलाकात अब ये मुलाकातें दो दिन बाद बाली में शुरू हो रहा है G20 सम्मेलन रिशे सुनक और मैक्रों से भी मिलने वाले हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और रिशे सुनक के PM बनने के बाद उनकी आपस में ये पहली मुलाकात होगी टेलिफोनिक कन्वर्जेशन हुआ था जिसमें प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने उन्हें PM बनने पर बढ़ाई दी थी तो ये रास्ट्रा ध्यक्ष जब मिलेंगे खास तोर से जो बड़े स्टेक होल्डर्स हैं रशिया यूकरेन वार के मामले में उसको आगे यहां तक बढ़ा ले आने के मामले में वो क्या इस पर फुल स्टॉप करने के बारे में सोच रहे हैं ऐसा लगता है कि अमारिका का मिजाज थोड़ा सा बदला है वो मैं क्यों कह रहा हूँ आगे उसके सुबूत आपको दूँगा उसके इशारे मैं आपको दूँगा लेकिन जरा देखिए G20 में एक मंच पर होने वाले हैं मोदी, बाइडन और जिन्पिंग बाली में बाइडन और जिन्पिंग की होगी मुलाकार ताइवान की वज़े से दोनों देशों के बीच रिष्टों में तनाव बढ़ा था रूसी विदेश मंत्री सरगेई लावरोव भी पुतिन के बदले यहां करने वाले हैं शिर्कत पुतिन नहीं आ रहे हैं क्योंकि जलिन्सकी ने कहा था कि पुतिन आएंगे तो मैं नहीं आऊंगा यह पता नहीं इस बात का असर है पुतिन खुली नहीं आना चाहते जलिन्सकी यहां पहुचने वाले लेकिन यहां पर देखिये साथ में सरगेई लावरोव होंगे जो बाइडन होंगे भारत की तरफ से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी होंगे हुदर रेशे सुनक होंगे यह यह तमाम राष्टर ध्यक्षों का यहां जमावड़ा क्या जिसे हम शातिर कह रहे हैं क्या वो चीजों को आगे किसी पॉजिटिव डिरेक्शन में जाने देगा या क्योंकि अभी जिसका जिक्र किया जा रहा था अगर हत्यारों का बाजार फाइदे में है तो शातिर को यह सब यह सब माफिक आता है और अगर माफिक आता है तो इसमर फुल स्टॉप होने क्यों देगा तो जिसका जो जाता है